भारतिय जनता युवा मोर्चा का एक परती निधी मंडल जमशेद पूर उपायुक्त कारियाले पहुँच कर उपायुक्त से मुलाकात कर साक्ची कब्रिस्तान में हो रहे अवैद निर्मान उसके अंदर खुलने वाले अवैद शिक्षन सलस्थान सभागार व वेपारिक पर परतिष्ठान के निर्मान पर विरोध दर्ज किया है परदेश उपाध्यक्ष निशांत कुमार के साथ एक परती निधी मंडल उपायुक्त कारियाले पहुँच कर सारी वस्तु इस्थिती से उन्हें अवगत कराया परती निधी मंडल ने बताया कि विगत एक साल पहले भ पुना भू माफिया अपने मनसूबे पर कामियाब होते नजर आ रहे हैं अवैद रूप से कबरिस्तान में शिक्षन संस्थान खोला जा रहा है बहु मंजीला इमारत का निर्मान किया जा रहा है सभागार बनाया जा रहा है वह बेपारिक परतिष्ठान का निर्मान किया पूरी तरह से अवैद और गलत है। उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि कुछ असमाजिक तत्वों द्वारा पहले ग्रेजुएट कॉलेज के पीछे कबरिस्तान का दर्वाजा खोला गया। से जल्द उपाय। इस मामले में संग्यान लेते हुए इस अवैद निर्मान कारे को रुकवाएं अन्नता भारती जनता युवा मोर्चा इस मामले में उगरांदोलन के लिए बाद होगी। वहां जमावडा चालू हो गया। और सरोप्रथम उस कबरिस्तान का कोरोना काल में चुपके से ग्रेजुएट कॉलेज जहां पर हमारे घर की बेटी, हमारी घर की बहने पढ़ने जाती है। महा कबरिस्तान का पिछले तरफ से एक दरवाजा खोल दिया गया जिसको हम लोगा करके जिलाप्रसाशन के शंग्यान में दिये थे। ग्रेजुएट महिला कॉलिज बनने के बाद अख़बार में आया आप सबों के माध्यम से कि उसमें बहु मंजिला इमारत खड़ा किया जाएगा जिसमें कोचिंग संस्थान और मदर्शा का निर्माड होगा। पत्रों पत्रकार बंद्वों आप सबों के माध्यम से यम जमशेदपुर के प्रबुद्ध जनों से यह निवेदन करता हूं कि क्या असमसान घाट में और कपरिस्तान में कहीं कोई सिछा का जगा होता है बिलकुल नहीं वहाँ फकीर वहाँ पर अगोरी जैसे लोगों का वास होता है आज जिस तरह से जानवर के लिए कोई दफनाने का जगा नहीं है रोड किनारे फेका जा रहा है अगर ये लोग कब्रिस्तान पर कब्जा करके सिछर संस्थान खड़ा करेंगे और सिछर संस्थान के नाम पर उसका ब्योसाइक दोहन करेंगे तो क्या इनसान के दफनाने के लिए कोई अलग से जगा आएगा बिलकुल इनकी मनसा गलत है एवं वहां गलत मनसा से कबरिस्तान पर कुछ लोग कबजा करने का प्रयास कर रहे हैं और कबरिस्तान पर कबजा करने का ही प्रयास नहीं कर रहे हैं बलकि समाजिक सोहाल्द को बिगाडने का काम कर जिसका बारतिय जनताईवा मोर्चा पुर जोर विरोध करती है और पिछली DC महोदे के सामने साथ भी हम लोग आकर बोले थे और सूरज जी ने उस अवयद निर्मार पर रोक लगाया था आज उनके ट्रांसफर होने के बाद नई DC महोदिया के आने के कुछ दिनों के बाद अवयद रूप से फिर उस निर्मार कारे को चालू किया गया है हम लोग आकर आज DC ओफिस को इंटिमेट कर दिये हैं सुचित कर दिये हैं कि आप इस अवयद निर्मार को रोकिए अगर आप जल से जल उस अवयद धाचा को ढाने का काम नहीं करियेगा तो भारती जनताईवा मोर्चा सहर के तमाम नौजवानों को एक जूट करके एक बड़ा अंदोलन तयार करेगी और जिला प्रसासन को उस अंदोलन के माद्यम से संदेश देगी कि आप लोग जब तक इस अवयद धाचे को ध्वस्त नहीं कर देते हैं बारती जनताईवा मोर्चा चुप नहीं बटने वाली है क्योंकि समाज के बीच इस कबरिस्तान पर कब जाकर और अवयद मदरसा का निर्मार कर आप विक्रिति पाइदा करने का प्रयास कर रहे हैं जिसको किसे भी कीमत पर हम लोग सफल नहीं होने देंगे मैं निशांत कुमार बारती जनताईवा मोर्चा प्रदेश का उपाध्यर्थ हूँ